अस्सलामुअलैकुम dear students, welcome to Punjab Technical and Science Academy. मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर मोहम्मद बिन जमील। स्टूडेंट्स, हम DAE math 212 chapter number 3 इसकी रैशनलाइज्ड एक्सरसाइज 3.3 क्वेश्चन नंबर 2 इसका पार्ट नंबर जो है वो 4 डिस्कस करने जा रहे हैं। और इस क्वेश्चन में हमारा है कि नेचुरल लॉग ऑफ e की power x plus 1 divide by e की पावर x minus 1 है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप क्या कर लें, इसको लेट कर लें y is equal to natural log of e की power x plus 1 divide by e की पावर x minus में 1 कर लें। ठीक हो गया। अब हमने डेरिवेटिव लगाना है, लेकिन इससे पहले आप इसको अभी भी सिंप्लीफाई कर सकते हैं, यानी कि log a divide by b। तो अगर आपको पता है, चूंकि हम जानते हैं कि जो log a divide by b होता है तो हम log a minus log b में कन्वर्ट कर लेते हैं। क्यों ना हम इस क्वेश्चन को भी करके थोड़ा शॉर्ट कर लें, क्वेश्चन रूल से बच जाएंगे। तो y is equal to जी हमारा हो जाएगा log और इसके साथ आ जाएगा ये a और माइनस में करते हुए log ये b आ जाएगा e की पावर x minus 1। ठीक हो गया जी। अब हमने यहाँ पर जो है वो डेरिवेटिव अप्लाई करना है। So differentiation with respect to हमारा जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है वो x है, इसकी रिस्पेक्ट लेंगे ऑन बोथ साइड पे। D divide by dx into y, ये लेफ्ट साइड पर अप्लाई हो गया, राइट साइड पर d divide by dx, सारी की सारी वैल्यू लिखनी है हमने। नेचुरल लॉग ऑफ e की power x plus 1 minus natural log of e की पावर x minus 1। अब हम नेक्स्ट स्टेप में जो है ना, ये तो हो गया लेफ्ट साइड पे dy divide by dx, right पर आपने दोनों पे सेपरेटली डेरिवेटिव अप्लाई करना है। तो d divide by dx into क्या आ जाएगा यहाँ पर हमारा नेचुरल लॉग ऑफ e की पावर x plus 1। सही हो गया। तो ब्रैकेट लग बंद कर लेते हैं यहाँ पे, फिर माइनस आ गया। अब सेकंड वाले पे भी डेरिवेटिव लगा देते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा यहाँ पर नेचुरल लॉग ऑफ e की पावर x minus 1। सही हो गया जी। सिंपल क्वेश्चन है ये, इसलिए देखिएगा तो जो दीजिएगा। अच्छा, अब इसके बाद आपने क्या करना है, dy divide by dx is equal to, हमने यहाँ पर पहले वाले का डेरिवेटिव देखें, नेचुरल लॉग ऑफ x, उसका पता है आपको 1 ओवर x और फिर डेरिवेटिव x का। अब x की जगह पे तो e की पावर x plus 1 है, तो पहले तो आप क्या करेंगे 1 डिवाइड बाय ये वाली वैल्यू ही लिखेंगे। नेक्स्ट आपने डेरिवेटिव लेना है, इसके आगे जो एंगल है ये जो भी वैल्यू है, ये आपका फर्स्ट वाला सोल्व हुआ है अभी डेरिवेटिव। माइनस करते हुए भी सेकंड वाले की वैल्यू देखें, 1 डिवाइड बाय e की पावर x minus 1, साथ ही डेरिवेटिव लेना आपने इसी e की पावर x minus 1 का, जिसको हम फ्रैक्शन में लेकर आए थे। सही हो गया। अब सिंपल करना है, अब आपने डेरिवेटिव अब आगे जो है तो dy divide by dx is equal to, ये फर्स्ट वाले में जो है ना ये 1 डिवाइड बाय e की पावर x plus 1 तो वैसे ही रहेगा, ठीक हो गया। इस पे आपने अलहदा डेरिवेटिव लगाना है तो इस तरह कर लें कि e की पावर x का डेरिवेटिव वैसे ही रह गया, e की पावर का डेरिवेटिव क्या है 1, और कांस्टेंट का डेरिवेटिव हो गया, तो ये आपका हो गया कंप्लीट। इसी तरह से यहाँ भी देखें माइनस में आगे e की पावर x minus 1 वैसे ही आ गई, यहाँ पर सेम वैसे ही e की पावर x साथ इसकी पावर x है, उसका derivative with respect to x 1 है, साथ ही कांस्टेंट का डेरिवेटिव हो गया 0। मतलब कि यहाँ पर e की पावर x दोनों के अंदर कॉमन आती है, बाहर निकाल लेते हैं। तो dy divide by dx equal to, अब यहाँ से e की पावर x जो ऊपर वाली वैल्यू जो है वो बाहर कॉमन ले लें, इसमें आपके पास है 1 डिवाइड बाय e की पावर x plus 1, और इसमें आपके पास है माइनस में 1 डिवाइड बाय e की पावर x minus 1। बाहर क्यों निकाला e की पावर x को, कि बाद में फिर उसने मल्टीप्लाई होना है तो वो कुछ अलग सा सवाल बन जाएगा, तो हमने ऐसे ही रहने देना और यहाँ पर हमने इसका LCM लेना है। तो dy divide by dx equal to, वैसे भी इसकी कटिंग हो जाएगी, तो यहाँ पर है e की पावर x आ गया और अंदर देखिए आपके पास ये आ गया आपका LCM, नीचे a plus b form भी देख सकते हैं आप, और a minus B की फॉर्म भी है जो कि नेक्स्ट जाकर a square minus b square बन सकती है। बाकी तो आपने क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, यानी कि e की पावर x minus 1 है, माइनस में आपका ये हो गया e की पावर x और प्लस 1 है, तो बाद में जब देखेंगे तो ये कटिंग हो जाएगी। ठीक हो गया। नेक्स्ट स्टेप में देखिएगा कि नीचे कुछ नहीं है, 1 है, तो dy divide by dx equal to, इस e की पावर x को हम ऊपर ही रहने देते हैं। अंदर अगर आप देखें तो यहाँ पे क्या सोल्व हो रहा है, एक तो e की पावर x है, माइनस 1 है, माइनस e की पावर x है और माइनस में ही 1 है, तो ये नेगेटिव पॉजिटिव क्या हो गए, कटिंग हो गई। नीचे आप देखेंगे तो a square minus b square बन गया, यानी ये हो गया a square और माइनस में ये आपका हो गया b square. अब ये x का स्क्वायर जो है यहाँ पर वैल्यू बन जाएगी, ठीक है ना, यानी बेसिकली ये 2x हो जाएगी, ये मल्टीप्लाई हो रहा है, पावर नहीं है, ये इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा। मैं आंसर में भी देख लेता हूँ, x की पावर 2x होनी चाहिए ना, e की पावर सॉरी 2x। तो पार्ट कौन सा है ये हमारा, बल्कि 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 स्टूडेंट दो तरह के आंसर है बुक में, ये भी आंसर है आपका, ये जो आ रहा है, ये जो वैल्यू यहाँ पे बन रही थी ना, मैं चले आपको बाद में बता देता हूँ। ये मैंने e x power x बाहर रखा हुआ है, जो ये अगर ना भी रखा जाए तब भी आप देखेंगे कि ये इसके ये एक आंसर बन गया हुआ है, आप लिख सकते हैं वो भी। और यहाँ पे बल्कि मैं इसको आंसर डिक्लेयर कर ही देता हूँ, ये भी आंसर ही है, या इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दे दोनों के ऊपर तब भी आंसर ही है। और बुक वाले आंसर में एक ये आंसर बनता है यहाँ पे कि ये हो गया dy divide by dx equal to, ये e की पावर हो गई x और अंदर है माइनस में 2, और नीचे आपके पास क्या है e की पावर 2x है और माइनस में 1 है। ये 2x होगी, पावर स्क्वायर में नहीं होगी, क्योंकि स्क्वायर की पावर पावर की शक्ल में होती है, ये मल्टीप्लाई हो रही है। तो उसके बाद आ जाएगा आपका dy Divide by dx, ठीक है, is equal to minus 2 e की पावर जो है वो x है और डिवाइड बाय, और इसका आंसर बिल्कुल ऐसे ही है, e की पावर 2x minus 1 है। ये स्टूडेंट बुक में दो तरह के आंसर में एक ये आंसर भी है, तो एक मैंने आपको पहले बता दिया, मल्टीप्लाई करें आंसर बन जाएगा। I hope कि ये क्वेश्चन जो है वो थोड़ा सा यानी कि लेंथी था वैसे, लेकिन आपको समझ आ गया होगा। इसकी अच्छी तरह से प्रैक्टिस कीजिएगा, रैशनलाइज एक्सरसाइज के अंदर है और ये पेपर में आ सकता है, शॉर्ट के अलावा लॉन्ग में भी हो सकता है ये, तो अच्छी तरह से आपने प्रैक्टिस करनी है। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जो है वो आप सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक भी कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कोई भी क्वेश्चन क्यूरी वगैरह हो तो कमेंट लाजमी कीजिएगा। आपके साथ भी मुलाकात होगी, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।